हेलो बच्चों, सब बच्चों आज अपन डिस्कस करेंगे मैट्रिक्स के बारे में एक्सरसाइज थ्री। तो देखिए बेटा एक्सरसाइज थ्री, और इस एक्सरसाइज थ्री का नाम क्या है बेटा? एक्सरसाइज थ्री का नाम है मैट्रिक्स, ठीक है। और इसे हिंदी में क्या बोलते हैं बेटा हम? आव्यूह, ठीक है बेटा। एक्सरसाइज थ्री जो है आपके जो बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बेटा ये पाँच नंबर की प्रश्नावली है, यानी इसका जो अंक भार है वो कितना है? पाँच अंक, ठीक है। और फाउंडेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें बेटा तो एक्सरसाइज थ्री और एक्सरसाइज फोर यानी मैट्रिक्स और एक्सरसाइज फोर क्या नाम है बेटा? डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट। तो बेटा ये दोनों प्रश्नावली जो है वो मिक्स करके एक अलग से एक, एक यूनिट होती है ना, ठीक है। तो ये फाउंडेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों प्रश्नावली को हमें मर्ज करके पढ़ना पड़ता है और इसमें से दो प्रश्न आपको देखने को मिल जाते हैं मोस्ट ऑफ द केस, ठीक है बच्चों। चलिए तो अपन स्टार्ट करते हैं। तो बेटा अपन इस लेक्चर में NCERT को तो कवर करेंगे ही करेंगे, और साथ में बेटा अपन जो प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं आईआईटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, उसको भी हम कवर करेंगे। सो लेट्स बिगिन। ओके बच्चों, तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी परिभाषा क्या होती है आव्यूह। ओहो सर पेन तो दूसरा ये लो, क्या होती है आव्यूह? ओहो आव्यूह क्या होती है? तो आव्यूह क्या होती है बेटा कि आंकड़ों को, आंकड़ों को किसमें करना, आयताकार, आयताकार व्यू में प्रदर्शित करना। आयताकार व्यू में क्या करना बेटा? प्रदर्शित करना। ओके, ये क्या कहलाता है बेटा? आव्यूह कहलाता है। अच्छा, इस आव्यूह का जो यूजेज है, आव्यूह का यूज कहाँ आता है? तो बेटा मोस्ट ऑफ द केस जो आव्यूह का यूज आता है वो हमें आणविक भौतिकी, आणविक यानी जो अणुओं से संबंधित जो फिजिक्स होते हैं हमारे पास, तो आणविक भौतिकी में इसका यूज आता है। बिल्कुल सर, सर ये तो फिजिक्स के इंजीनियरिंग में भी हम इसका व्यापक प्रयोग से हम इसका काम में लेते हैं बेटा। तो ये जो है ये आधुनिक गणित का सशक्त साधन बन गया है आव्यूह, आधुनिक गणित का, ठीक है बच्चों। और हमें जो हमारी थ्री डी है या हमारी टू डी ज्योमेट्री है, ठीक है, जो मैथ में जो ज्योमेट्री है बेटा, टू डी और थ्री डी, तो इनके स्थानांतरण में, यानी जो भी आकृति है उस आकृति को स्थानांतरण करे, ट्रांसलेशन करे, रोटेशन करे, ठीक है, या फिर हम रिफ्लेक्शन करें यानी परावर्तन करें, तो इन सब चीज़ों में भी हमें डेटाओं को क्या करना पड़ता है, संकुचन करना पड़ता है। तो उसमें भी हम किसका प्रयोग करते हैं, आव्यूह का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और एक रेखीय समीकरण निकाय, रेखीय समीकरण निकाय, तो रेखीय समीकरण निकाय को हल करने के लिए भी हम आव्यूह का प्रयोग करते हैं। जैसे मान लो वहाँ पर हमें दे रखा है A one X plus B one Y plus C one Z plus K D बराबर जीरो। फिर हमें दूसरा दे रखा है A two X plus B two Y plus C two Z plus K D बराबर जीरो, डी वन डी टू। ऐसे ही हमें दे रखा है A three X plus B three Y plus C three Z plus D three बराबर जीरो। अब बेटा हमें इस समीकरण निकाय को हल करना है, ठीक है, इसे यदि हमें हल करना है तो हम आव्यूह और सारणिक, आव्यूह प्लस सारणिक दोनों की हेल्प से हम इसे हल कर सकते हैं। कैसे करेंगे तो वो हम सीखेंगे आगे चल के बेटा, ठीक है, जब हम एक्सरसाइज चार पढ़ेंगे तो। तो ये मैंने आपको थोड़ा सा यूजेस बताया आव्यूह को, ठीक है बेटा। चलिए आव्यूह को प्रदर्शित कैसे करते हैं, दिखाते किससे हैं, तो बेटा अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों से, अंग्रेजी वर्णमाला के, अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों से हम आव्यूह को प्रदर्शित करते हैं, ठीक है बच्चों। ओके प्यारे गुरुजी, ठीक है, बड़े अक्षरों से हम प्रदर्शित करते हैं। दूसरा जो हम करते हैं इसे, जो आंकड़ों को बंद करते हैं वो बड़ा ब्रैकेट से ऐसे या फिर ऐसे बंद कर देते हैं आव्यूह को, ठीक है। ओके सर, ये समझ में आ गया अंग्रेजी वर्णमाला से, और सिंबल ये हो गया, ठीक है, ये सिंबल हो गया और ये सिंबल हो गया। यस सर, समझ में आ गया। फिर इसका क्या होता है, जो आव्यूह होता है, इस आव्यूह का एक पर्टिकुलर ऑर्डर होता है, ऑर्डर होता है, ऑर्डर मतलब क्रम होता है, ठीक है। अब वो जो क्रम है वो कैसे, तो उसे बोलेंगे ऐसे, पहले हम पंक्ति बोलेंगे और फिर क्या बोलेंगे, स्तंभों की संख्या। तो देखो बेटा, हम जो हम इसकी कोडिंग लिख देते हैं, आव्यूह की कोडिंग हम लिख देते हैं। तो एक आव्यूह कैपिटल ए और इसके अंदर हमने लिखा ए आई जे और ब्रैकेट बंद, और हमने लिखा एम बाई एन। तो बेटा ये जो एम बाई एन है ये तो हो गई इसकी ऑर्डर, ठीक है। जहाँ पे ये जो एम है ये दिखाएगा पंक्ति, और बेटा ये जो एन है ये दिखाएगा स्तंभ। ओके गुरुजी, बिल्कुल सिंपल। और ये जो ए आई जे ये जो है बेटा ये कहलाएगी प्रविष्टि, ये क्या कहलाएगी, प्रविष्टि। यस सर, यानी एड्रेस।
ये कहलाएगा एड्रेस, ठीक है। यानी पहली पंक्ति या पहला स्तंभ, दूसरी पंक्ति या तीसरा स्तंभ, जो भी व्हाटएवर, तो ये इसकी प्रविष्टि कहलाती है, ठीक है बेटा। ये आव्यूह की कोडिंग हो गई। चलिए बेटा, अब इसको ओपन कैसे करते हैं? जैसे हमें इसे ओपन करना है तो ओपन करने का तरीका क्या होगा, जैसे हमारे पास यही कोड लिखा हुआ है ना, ये वाला कोड लिखा हुआ है, और इस कोड को हमें क्या करना है बच्चों, ओपन करना है। तो कैसे लिखेंगे हम इसे, ए इज इक्वल टू, ऐसे हम बड़ा ब्रैकेट बना देंगे, ठीक है। फिर ए आई जे, तो आई का जो मान है वो वन से स्टार्ट होगा, तो यहाँ मैं यहाँ लिख देता हूँ बेटा, यहाँ मैं लिख देता हूँ, यहाँ यहाँ मैं लिख देता हूँ जो आई है, इस आई की वैल्यू जो है, आई की वैल्यू कितनी होती है बेटा, न्यूनतम होती है वन, और मैक्सिमम कहाँ तक जाएगी ये एम तक। यस सर, बिल्कुल सर, समझ में आ गया, ठीक है। और ये जो जे की वैल्यू है बेटा, जे की वैल्यू भी कहाँ से स्टार्ट होगी, वन से, और कहाँ तक जाएगी, एन तक जाएगी तक जाएगी ये, ठीक है बेटा। ओके गुरुजी, समझ में आ गया। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, आई की वैल्यू को, ठीक है, फिक्स कर देंगे। तो आई की वैल्यू कितनी है हमारे पास, आई की वैल्यू वन, यानी इधर ये जो होती है ये पंक्ति होती है बेटा, पहली पंक्ति, दूसरी पंक्ति, तीसरी पंक्ति, ठीक है, सो ऑन। हम कौन सी पंक्ति में पहुँच जाएंगे, एम वी पंक्ति, ये एम वी पंक्ति हो गई, ये पहली पंक्ति हो गई, ये दूसरी पंक्ति हो गई, ठीक है। इसी प्रकार से ये कौन सा स्तंभ हो जाएगा, ये पहला स्तंभ हो जाएगा, ये दूसरा स्तंभ हो जाएगा, सो ऑन। हम कौन से स्तंभ में पहुंच जाएंगे, एन वे स्तंभ में पहुंच जाएंगे। यस गुरुजी, बात तो समझ में आ गई। तो हमने पहली पंक्ति सेलेक्ट कर लिया, यानी आई का मान वन सेलेक्ट कर लिया। अब जे का मान बढ़ाएंगे तो जे का मान न्यूनतम कितना होगा, वन, फिर कितना हो जाएगा वन टू, फिर कितना हो जाएगा वन थ्री, ठीक है। तीसरे स्तंभ पे आ गए, सो ऑन, पहली पंक्ति का एन वाई स्तंभ। यस सर, समझ में आ गया। तो इन्हें हम बोलते हैं प्रविष्टि, ये प्रविष्टि हो गई, ठीक है। यानी आव्यूह जो ए है, इस आव्यूह ए के पहली पंक्ति के एनवे स्तंभ कहाँ पे, तो ये रहा। और इस पे कौन सा डेटा है या कौन सा इसमें आंकड़ा है या कौन सा इसमें अवयव है, ठीक है। मैं आपको फिर बता देता हूँ बेटा, आंकड़ों जो है, आंकड़ों को हम अवयव भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अवयव बोलते हैं। यस सर, ठीक है बच्चों। इसी प्रकार से दूसरी पंक्ति, तो दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ, ठीक है, दूसरी पंक्ति तीसरा स्तंभ, सो ऑन, दूसरी पंक्ति एन वाई स्तंभ। यस सर, ऐसे चलते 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 बेटा हम कौन सी पंक्ति पहुंच गए, एम वी पंक्ति पे, और स्तंभ पहला, एम वी पंक्ति स्तंभ दूसरा, एम वी पंक्ति स्तंभ तीसरा, सो ऑन, एम वी पंक्ति और एन वाई स्तंभ। तो ये कंप्लीट हो गया एम वाई एन, ये ओपन कर दिया हमने, ठीक है। अब जब हमें इसकी प्रविष्टि मालूम है तो हम उस प्रविष्टि पर अवयव भी रख सकते हैं, डाल सकते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है बच्चों, ठीक है बच्चों। चलिए अब हम आपको एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि ये लो बेटा, हमने एक एग्जाम्पल लिया और हमने बोला कि हमें दो बाई तीन कोटि के आव्यूह की आव्यूह की रचना रचना करो। दो बाई तीन कोटि के आव्यूह की रचना करो, जबकि जो प्रविष्टियाँ है वो प्रविष्टियाँ किस प्रकार है? A I J is equal to I plus J divided by two, ये लो। ठीक है, तो सिंपल बेटा, तो हमें कितने बाई कितने करनी है? दो बाई दो की। तो हम जब सॉल्यूशन लिखेंगे इसका, यानी हल लिखेंगे, तो मान लिया हमने एक आव्यूह है ए और हम लिखेंगे ए आई जे, ऑर्डर कितने बाई कितने का है? दो बाई तीन का। ठीक है, तो यहाँ पे यानी पंक्ति कितनी होगी? पंक्ति होगी दो, ये लो। और स्तंभ कितने होंगे? तीन, एक दो तीन। ठीक है, तो यहाँ पे प्रविष्टि क्या होगी? A one one, A one two, A one three, और यहाँ कितनी होगी? A two one, A two two, A two three. Yes Guru ji. और इसे आयताकार बॉक्स में बंद कर देंगे। ये लो, ओहो। अब ये तो प्रविष्टि है बेटा, हमें इस प्रविष्टि पे अवयव डालने हैं। तो अवयव कैसे है? तो अवयव कैसे दे रखे हैं आपको? अवयव दे रखे हैं कि ए आई जे, यानी जो यहाँ पे है ना, उसमें दोनों को जोड़ देंगे और उसमें दो का भाग लगा देंगे, ये है बस। तो डाल देंगे हम इसमें। तो पहली पंक्ति और पहला स्तंभ, तो पहली पंक्ति पहला स्तंभ, तो एक एक तो जोड़ देंगे, कितना है? दो, दो में दो का भाग लगाएंगे कितना आया? एक। ऐसे ही एक प्लस दो कितना हो गया? तीन, तीन में दो का भाग लगाएंगे तीन बाई टू। एक प्लस तीन कितना हो गया? चार, चार में दो का भाग लगाएंगे तो दो। दो प्लस एक तीन, तो तीन बटे दो। दो प्लस दो चार, चार बटे दो तो दो, तीन दो पाँच बटे दो। ये लो सर, ये आंसर। ठीक है बच्चों, गॉट माय पॉइंट बेटा। ओके, टन टन। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हम आगे बढ़ेंगे तो आगे है हमारे पास क्या? आव्यूह का प्रकार। आव्यूह के प्रकार। ओहो sir, types of matrix, types of matrix. उफ उफ उफ। ठीक है बेटा, तो पहली जो हम मैट्रिक्स पढ़ेंगे वो हम बात करेंगे पंक्ति आव्यूह। कौन सी आव्यूह? पंक्ति आव्यूह। यस सर, पंक्ति आव्यूह क्या होती है? पंक्ति आव्यूह तो इसे देख लेते हैं हम। पंक्ति आव्यूह क्या होती है कि वह आव्यूह जिसमें केवल एक पंक्ति हो। ठीक है, वह आव्यूह, वह आव्यूह जिसमें जिसमें समस्त अवयव समस्त अवयव एक ही पंक्ति में, एक ही पंक्ति में समायोजित हो समायोजित हो। ये लो बेटा, इसे कहेंगे हम क्या? पंक्ति आव्यूह। यस सर, बिल्कुल बात तो समझ में आ गई है, आएगी क्यों नहीं। ओहो, अब जैसे हमने लिखा एक आव्यूह ए, तो one two minus one zero, ये सारे सारे अवयव एक ही पंक्ति में आ गए। तो हम बोले एक पंक्ति और स्तंभ कितने, एक दो तीन चार, ये लो। ठीक है, सेकंड बात करें हम, बेसिक बेसिक चीज़ है बेटा। सेकंड हम बात करेंगे स्तंभ आव्यूह यानी कॉलम, स्तंभ आव्यूह, स्तंभ आव्यूह। ठीक है, स्तंभ आव्यूह क्या होता है यानी कॉलम मैट्रिक्स। क्या होगा बेटा, इसकी परिभाषा क्या बनेगी कि वह आव्यूह, वह आव्यूह जिसमें, जिसमें समस्त अवयव, समस्त अवयव एक ही स्तंभ में, एक ही स्तंभ में समायोजित हो। ओके, एक स्तंभ में क्या हो, समायोजित हो, उसे क्या बोलेंगे, उसे स्तंभ आव्यूह कहेंगे। यस। अब जैसे तो सिंपल, यस गुरुजी, जैसे पूरी की पूरी एक आव्यूह ये, और किसमें आ गए, एक स्तंभ में आ गए। पंक्ति कितनी है बेटा यहाँ, तीन, और स्तंभ कितना है, एक। और आव्यूह की जो ऑर्डर है वो कितने बाई कितने का हो गया, तीन बाई एक का हो गया। बात तो समझ में आ गई है गुरुजी। चलिए अब तीसरी बात करेंगे। सारे जहाँ से अच्छा तीसरा है सबसे अच्छा, और इसे बोलेंगे वर्ग आव्यूह। ये ही आपकी मेन है। ठीक है बेटा, इसे बोलते हैं स्क्वायर मैट्रिक्स, और ये आपकी मेन है बेटा स्क्वायर मैट्रिक्स। ठीक है, प्रश्नावली चार में हम इसी के बारे में अध्ययन करेंगे बहुत ज़्यादा डिटेल में, विस्तृत रूप से। ठीक है बेटा, क्या होती है वर्ग आव्यूह, जिसमें पंक्ति और स्तंभों की संख्या क्या हो, बराबर हो। पंक्ति एवं स्तंभों की स्तंभों की संख्या समान हो, समान हो, उसे क्या बोलेंगे हम? उसे बोलेंगे वर्ग आव्यूह। ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत है क्या? नहीं है। बट अब समझो बेटा, इसमें क्या होता है वर्ग आव्यूह में आपको, जैसे मैं इसकी कोडिंग लिखूंगा तो A is equal to A I J, और यहाँ पे जो होगा बेटा वो होगा एम क्रॉस एम, यानी पंक्ति और स्तंभ क्या हो गए, बराबर हो गए। ठीक है, अब जैसे मान लो मैंने तीन बाई तीन का लिखा समझाने के लिए, ए आई जे, चलो मैं दो बाई दो का और तीन बाई तीन का लिख के बता देता हूँ। ये दो बाई दो और यहाँ मैंने बना दिया बेटा क्या, तीन बाई तीन के। ठीक है, अब देखो हम क्या करेंगे बेटा, जब दो बाई दो की हम ओपन करेंगे, ठीक है, विद प्रविष्टि, तो क्या लिखेंगे, A one one A one two. ठीक है, पहली पंक्ति हो गई A one two A two two, ये हो गई हमारे पास दूसरी पंक्ति। इसी प्रकार से जब हम थ्री बाई थ्री का वर्ग आव्यूह ओपन करेंगे प्रविष्टि सहित, तो क्या लिखेंगे, ए वन वन पहली पंक्ति का पहला स्तंभ, पहली पंक्ति का दूसरा स्तंभ और पहली पंक्ति का तीसरा स्तंभ। ऐसे ही दूसरी पंक्ति का पहला स्तंभ, दूसरी पंक्ति का दूसरा स्तंभ और दूसरी पंक्ति का तीसरा स्तंभ, तीसरी का पहला, तीसरी का दूसरा और तीसरी का तीसरा। ये लो। अब आपको बेटा इसमें एक पैटर्न नज़र आ रहा होगा क्या, कि सर ये जो बन रहा है ये विकर्ण बन रहा है, ये विकर्ण हो गया, ऐसे ही ये भी क्या हो गया, विकर्ण हो गया। हाँ गुरुजी, ठीक है, इधर वाले विकर्ण को और इस वाले विकर्ण को हम बोलेंगे मुख्य विकर्ण। क्या बोलेंगे इसे, मुख्य विकर्ण। ठीक है, या इसे अग्रग विकर्ण भी बोलते हैं, अग्रग विकर्ण। ठीक, ये मुख्य विकर्ण हो गया। और ये वाला जो है ये भी विकर्ण है, ठीक है, बट ये मुख्य नहीं है, प्रिंसिपल। ठीक है, अब इसका रोल देखो बेटा, मैं आपको बताया तो जैसे हम सारणी निकालते हैं, किसी भी वर्ग आव्यूह की सारणी निकालेंगे तो हम यहाँ पे A one one, A one two, A one two, A two two, ये प्रविष्टि बता रहा हूँ मैं, अवयव नहीं है इस पर ना। तो यहाँ पे जो हम जब सारणी निकालते हैं इसका मान, तो हम पहले इनको गुणा करते हैं, यानी हम पहले ए वन वन को गुणा करेंगे ए टू टू के साथ, फिर लगाएंगे माइनस और फिर गुणा करेंगे ए वन टू और सॉरी यहाँ पे टू वन आएगा, हाँ, तो ए टू वन और ए वन टू ऐसे गुणा करेंगे। ठीक है, तो अब आप देखो, यानी जब हम सारणी निकालते हैं तो सारणिक में हम मोस्टली, मतलब मोस्टली क्या, हाँ हंड्रेड परसेंट हम क्या लेंगे, जो मुख्य विकर्ण के जो अवयव आते हैं उनसे हम गुणा करना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, ये वाला आगे बात समझ बेटा? यस सर, पक्का सर समझ में आ गई। चलो आगे बढ़े, ऐसे थ्री बाई थ्री का करेंगे। ठीक है, ये आव्यूह है और सारणी कैसे निकालेंगे थ्री बाई थ्री का, वो हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है बेटा, चलिए अब हम बात करते हैं क्या, इसी में एक सब टॉपिक होता है जिसे हम बोलते हैं ट्रेस ऑफ मैट्रिक्स।
Trace of matrix, trace of matrix यानी ए आव्यूह, आव्यूह ए का अनुरेख, ठीक है, ट्रेस को बोलते हैं अनुरेख। अब इसको दिखाएंगे किससे, तो टी आर लगा देंगे और जिस आव्यूह का निकालना है उसका ऐसे ब्रैकेट में दिखा देंगे। क्या होता है ट्रेस ऑफ मैट्रिक्स, तो मुख्य विकर्ण के सभी अवयवों का योग। तो मुख्य विकर्ण पर स्थित सभी अवयव, तो जैसे A one one, A two two, ये तो हो गया टू बाई टू का, ठीक है। ऐसे यदि मान लो मुझे थ्री बाई थ्री का ट्रेस निकालना है, यहाँ लिख देता हूँ, तो टी आर ए और क्या जाएगा बोलो, मुख्य विकर्ण पर अवयव कौन कौन से है, A one one plus A two two plus A three three, तो ये हो गया इसका टी आर ए। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया क्या? हाँ जी गुरुजी, बात तो समझ में आ गई है। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे। तो ये हो गया हमारे पास वर्ग आव्यूह, ठीक है। ट्रेस का रोल आएगा बेटा क्वेश्चन में, ध्यान रखना इस चीज़ को। तीन है ना। अब हम वर्ग आव्यूह के टाइप्स पढ़ेंगे। ये लो, अब वर्ग आव्यूह के टाइप्स पढ़ेंगे। तो वर्ग आव्यूह का जो पहला टाइप्स है वो हम बोलेंगे विकर्ण आव्यूह। हम क्या किसे बोलेंगे, विकर्ण आव्यूह, ठीक है। विकर्ण आव्यूह यानी डायगोनल, इसे हम बोलते हैं इंग्लिश में डायगोनल मैट्रिक्स। सर ये तो हमें आती है, बट फिर क्यों बता रहे हो? तो बेटा इसका जो सिंबॉलिक है उसमें हम डी आई ए जी लगा देंगे, ठीक है। तो क्या होता है कि वह वर्ग आव्यूह, वह वर्ग आव्यूह, क्योंकि ये वर्ग आव्यूह का टाइप्स है ना, तो यानी इसमें क्या होना चाहिए, इसमें होना चाहिए वर्ग आव्यूह। सबसे पहली चीज़ क्या होना चाहिए इसके अंदर, वर्ग आव्यूह। इसे चेक करने के लिए सबसे पहले हमें चेक करना है कि वर्ग आव्यूह है कि नहीं है। ओके है। फिर दूसरी कंडीशन क्या चेक करेंगे कि मुख्य विकर्ण, अब वर्ग आव्यूह है तो मुख्य विकर्ण होगा, तो मुख्य विकर्ण के, मुख्य विकर्ण के अतिरिक्त, ठीक है, या मुख्य विकर्ण के अलावा, मुख्य विकर्ण के अतिरिक्त सभी अवयव शून्य हो, सभी अवयव क्या हो, शून्य हो, तब हम कहेंगे कि ये कैसी आव्यूह है, विकर्ण आव्यूह है। ठीक है बेटा, बात समझ में आ गई। अर्थात जो हम बोलेंगे कि जो ए आई जे है इस जी जीरो मान हो, और ये जीरो मान कब होगा, जब for all I not equal to J, ठीक है। अच्छा आई जे के बराबर होगा तो फिर जैसे one one two two three three, तो ये तो मुख्य विकर्ण हो गए ना। ओके सर, बिल्कुल बात समझ में आ गई, ठीक है। तो अब जो हम डायगोनल मैट्रिक्स है उस डायगोनल मैट्रिक्स को देखो अब हम कैसे दिखा सकते हैं डायगोनल मैट्रिक्स को। तो जैसे मान लो इसी जब हम बताते हैं कि जैसे मान लो आपको कोई डायगोनल मैट्रिक्स दे रखी है और आपको कैसे देखा है कि एक आव्यूह ए और आपको बोला है डी आई A G, D I A G, और ऐसे देखे और आपको बोला है one comma fifth comma seven, ये लो ऐसे दिया गया है। तो हम समझ जाएंगे क्या, हम क्या समझेंगे कि जैसे ऐसे दिया है इसका मतलब हमें एक विकर्ण आव्यूह की रचना करनी है। ऐसे दिया गया है तो हम समझ जाएंगे कि हमें एक विकर्ण आव्यूह क्या करनी है, रचना करनी है, बिल्कुल करेंगे। और उस आव्यूह जो विकर्ण आव्यूह है वो विकर्ण आव्यूह एक वर्ग आव्यूह होता है, बिल्कुल सही है। तो इस ये कितने बाई कितने का होगा, ये तीन बाई तीन का होगा, पहली चीज़ तो, क्योंकि डायगोनल के अंदर कितने एलिमेंट आ रहे हैं, तीन, वन टू थ्री, ठीक है, ये थ्री बाई थ्री का होगा। और जब हम इसे थ्री बाई थ्री का लिखेंगे तो हमें ये मालूम है थ्री बाई थ्री पे कि वन टू और थ्री ये विकर्ण हो गए मुख्य विकर्ण वाले, बाकी सब अब क्या हो जाएंगे zero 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 हो गया, ठीक है। अब जो इन पे जो एलिमेंट आएंगे वो कौन से आएंगे, तो डायगोनल का पहला यहाँ पे क्या लिखा रहेगा वन, तो वन आएगा यहाँ पे, यहाँ क्या आएगा फिफ्थ, और यहाँ क्या आएगा सेवन, ये लो खत्म कहानी, ओके ओ ओ वाह। तो इस प्रकार हम विकर्ण आव्यूह की रचना कर सकते हैं। बात तो समझ में आ गई है सर। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे जो है बी, आगे जो है बी, ठीक है, विकर्ण आव्यूह तो हो गया। अब हम बात करेंगे किसकी, अदिश आव्यूह की। अदिश आव्यूह क्या होता है, अदिश आव्यूह, ठीक है। तो इसे वैसे इंग्लिश में बोलते हैं क्या, स्केलर मैट्रिक्स। स्केलर मैट्रिक्स क्या होता है अदिश आव्यूह। तो अब इसके लिए क्या चेक करेंगे, सबसे पहले चीज़, सबसे पहली चीज़ है कि कैसा आव्यूह, अदिश आव्यूह चेक करने के लिए पहले हम चेक करेंगे विकर्ण आव्यूह है कि नहीं है। यस सर, विकर्ण आव्यूह तो होना चाहिए, ओके सर, पहली कंडीशन। दूसरी फिर क्या होना चाहिए कि सभी अवयव, सभी अवयव, अब सभी अवयव कैसे होना चाहिए, समान होना चाहिए, समान हो, ठीक है, यानी मुख्य विकर्ण पर स्थित सभी अवयव क्या हो, समान हो, तब हम उसे बोलेंगे अदिश आव्यूह। ठीक है सर, बात तो समझ में आ गई है। अब यदि मुझे इसको कोडिंग में लिखना है तो ए आई जे लिख दूंगा, ठीक है, इस ए आई जे का मान जीरो होगा और इस ए आई जे का मान लैम्बडा हो जाएगा। जीरो कब होगा, जब I not equal to J हो, और लैम्बडा हमेशा कब होगा, जब आई का मान किसके हो, जे के हो। ठीक है बेटा, ठीक है, ठीक है, ठीक है। जैसे ए is equal to हमने लिखा one zero zero, sorry one की जगह टू कर दो, हालांकि वन भी ठीक है, टू कर दो। तो अब देखो ये हमारे पास क्या आ गया, मुख्य विकर्ण, इस पर सभी अवयव कितने हैं, टू टू, तो समान हो गए, सभी अवयव समान है, तो ये क्या कहलाएगा, अदिश आव्यूह। यस गुरुजी। फिर सी, सी हम बात करेंगे कौन सी आव्यूह की, सी हम बात करेंगे बेटा इकाई या तत्समक आव्यूह, इकाई या तत्समक आव्यूह, इकाई या तत्समक आव्यूह, ठीक है। और इसे इंग्लिश में बोलते हैं यूनिट या आइडेंटिटी मैट्रिक्स, यूनिट या आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अब इसके लिए भी क्या कंडीशन करेंगे, पहली कंडीशन चेक क्या करेंगे कि जो आव्यूह है वो कैसा होना चाहिए, वो अदिश आव्यूह होना चाहिए। पहली चीज़ तो कैसा आव्यूह होना चाहिए, अदिश आव्यूह होना चाहिए, ठीक है, पहली चीज़। और दूसरी कंडीशन क्या रखेंगे कि जो मुख्य विकर्ण है, मुख्य विकर्ण पर, मुख्य विकर्ण पर सभी अवयव एक हो, सभी अवयव एक हो, एक हो, ठीक है, एक अवयव का मान एक ही हो, तो उसे बोलेंगे इकाई अवयव। इसे दिखाते हैं किससे, आई से, ठीक है, जैसे वन जीरो जीरो वन। तो देखो ये भी एक ऐसा अवयव है, अदिश अवयव है, और इस पे मान कितना है, एक, तो ये इकाई अवयव हो गया, ठीक है। और ये कितने बाई कितने का है, दो का, तो हम यहाँ पे दिखा सकते हैं आई टू। ऐसे ही मान लो हमें I three का लिखना है तो हम कैसे दिखाएंगे, one zero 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 one zero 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 one, yes sir, ठीक है। और देखो बेटा गणित में, बीज गणित में जो काम एक करता है, जैसे किसी, अ, संख्या में जो काम एक करेगा, मतलब किसी संख्या में हमने एक से गुणा करा तो वही संख्या प्राप्त हो जाती है। इसी प्रकार से किसी भी आव्यूह को हम इकाई आव्यूह से गुणा करेंगे तो वही आव्यूह प्राप्त होगी। हम्म, हम्म, वाह वाह, मज़े आ गए गुरुजी, ठीक है। अब हम कहाँ तक पहुँच गए थे, हम पहुँच गए थे तीन तक, वर्ग आव्यूह तक, ठीक है। अब चौथी की बात करेंगे हम। चौथी जो है वो हम बात करेंगे शून्य आव्यूह। यस सर, कौन सी आव्यूह, शून्य आव्यूह। अब ये शून्य आव्यूह वर्ग आव्यूह भी हो सकती है, कैसी भी आव्यूह हो सकती है, ठीक है। शून्य आव्यूह क्या होगी, शून्य आव्यूह वह आव्यूह जिसके समस्त अवयव क्या हो, शून्य हो। वह आव्यूह जिसके समस्त अवयव, समस्त अवयव क्या हो, शून्य हो, उसे क्या बोलेंगे, शून्य आव्यूह। और इसे किससे प्रदर्शित करेंगे, कैपिटल ओ से। ओहो, जैसे जीरो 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 जीरो, ये लो कितने बाई कितने की हो गई, टू बाई थ्री की, ठीक है। तो शून्य आव्यूह के जरूरी नहीं है कि वर्ग आव्यूह हो, शून्य आव्यूह कैसी भी आव्यूह हो सकती है, विदाउट वर्ग आव्यूह भी शून्य आव्यूह हो सकती है। यस सर, इसे इंग्लिश में बोलते हैं नल मैट्रिक्स। इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसे, नल मैट्रिक्स। वो वाला नल नहीं, नहाने वाला नल। और गुरुजी नल की याद आ गई, हो हो ओहो ओहो, ठीक है। चलिए बेटा, फिर उसके बाद मैं दो चीज़ और बता देता हूँ आपको वर्ग आव्यूह के अंदर। जैसे सी हो गया, D, A B C D, D, D की यदि हम बात करें तो हम एक बात करेंगे त्रिभुजाकार आव्यूह। ये हम थोड़ा सा JEE के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर लेते हैं। त्रिभुजाकार आव्यूह, त्रिभुजाकार आव्यूह, ठीक है। त्रिभुजाकार आव्यूह यानी ट्रायंगुलर मैट्रिक्स क्या होती है? त्रिभुजाकार आव्यूह। तो त्रिभुजाकार आव्यूह जो होती है वो दो टाइप्स की होती है। कितने टाइप्स की? दो टाइप्स की। पहली जो है इसमें वो होगी ऊपरी, ऊपरी त्रिभुजाकार आव्यूह, ऊपरी त्रिभुजाकार आव्यूह। और दूसरी जो होगी वो होगी इसको, इसे बोलेंगे निम्न त्रिभुजाकार आव्यूह यानी लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, निम्न त्रिभुजाकार आव्यूह, निम्न त्रिभुजाकार आव्यूह। यस, ठीक है। अब क्या होती है ऊपरी त्रिभुजाकार आव्यूह? क्या होती है? तो ऊपरी त्रिभुजाकार आव्यूह में ये होगा बेटा कि हमारे पास जो मुख्य विकर्ण है, पहली चीज़ तो सबसे पहले इसकी भी दो कंडीशन। पहली कंडीशन क्या कि कैसी आव्यूह होनी चाहिए? वर्ग आव्यूह, ठीक है, वर्ग आव्यूह होनी चाहिए। फिर दूसरी कंडीशन क्या है कि जो मुख्य विकर्ण है, मुख्य विकर्ण के, मुख्य विकर्ण के नीचे स्थित, मुख्य विकर्ण के नीचे स्थित सभी अवयव शून्य हो, सभी अवयव कैसे हो? शून्य हो, तब जो मैट्रिक्स होगी वो कहलाएगी ऊपरी त्रिभुजाकार आव्यूह। <laughs> और निम्न त्रिभुजाकार आव्यूह के लिए वर्ग आव्यूह तो होनी चाहिए, यस सर, वर्ग आव्यूह तो होनी चाहिए। फिर दूसरी क्या है कि मुख्य विकर्ण के, मुख्य विकर्ण के ऊपर, ऊपर सभी अवयव क्या हो? शून्य हो, शून्य हो, तब उसे हम बोलेंगे निम्न त्रिभुजाकार आव्यूह। एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, ठीक है। तो जैसे हमारे पास कोई ए आव्यूह तीन बाई तीन की हम देख लेते हैं, तीन बाई तीन की वर्ग आव्यूह, तीन बाई तीन, ठीक है। मुख्य विकर्ण ये हो गया, जैसे मान लो हमने बोला यहाँ पे टू माइनस वन और फोर, ये मुख्य विकर्ण हो गया। इस मुख्य विकर्ण के नीचे तो यहाँ पे जीरो, यहाँ जीरो और यहाँ जीरो। अब यहाँ पे कोई भी एलिमेंट हो, three four one minus one, ये लो। तो अब ये जो ये जो आव्यूह है, इस आव्यूह को हम बोलेंगे बेटा कैसी? ऊपरी त्रिभुजाकार आव्यूह। देखो ऐसे बन रहा ना, जैसे हाँ ये देखो ऐसे बना त्रिभुज ऊपर वाला बन गया हो, ठीक है, ये त्रिभुज बन गया हो, इसे बोलेंगे ऊपरी त्रिभुजाकार आव्यूह। इसी प्रकार से बेटा हम बात करें निम्न त्रिभुजाकार आव्यूह, तो हमने एक आव्यूह बनाई और इस आव्यूह का हमने क्या लिखा, यहाँ पे लिख दिया मुख्य विकर्ण पे अवयव तीन बाई तीन के। अब इसके ऊपर के अवयव यानी ये जीरो और यहाँ कुछ भी हो, ये लो ये लो। तो अब हम चेक करेंगे कि इसके मुख्य विकर्ण के ऊपर सभी अवयव क्या हो गया, शून्य, ठीक है। और त्रिभुज कहाँ बना, नीचे बन गया ना त्रिभुज, तो इसे बोलेंगे निम्न त्रिभुजाकार आव्यूह। यस सर, बात तो समझ में आ गई है, ठीक है सर, मज़े आ गए सर। ओके, अब देखो, अब इसका यूजेज कहाँ आता है, तो मैं आपको थोड़ा सा इसका यूजेज बता देता हूँ, ठीक है, कि ऊपरी त्रिभुजाकार आव्यूह और निम्न त्रिभुजाकार आव्यूह में कुछ ऐसा कोई ट्रिक है कि जो हमें याद करनी है, ठीक है, या जो हमारे थोड़े JEE के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछी जाती हो, ऐसा कुछ है तो हमें वो पढ़ना पड़ता है। यस सर, अब क्या क्या चीज़ है, तो देखो बेटा, सबसे पहली चीज़ तो हम ये बात करें, नोट लगा के हम लिख देंगे नोट, और नोट क्या लगाएंगे हम बेटा, कि जो त्रिभुजाकार आव्यूह में हम क्या लिखेंगे कि एक त्रिभुजाकार, अब चाहे वो ऊपरी हो चाहे वो निम्न हो, एक त्रिभुजाकार आव्यूह, एक त्रिभुजाकार आव्यूह में शून्यों की, शून्यों, शून्यों की न्यूनतम संख्या, न्यूनतम कम से कम तो न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए कि वो त्रिभुजाकार आव्यूह बन जाए, तो शून्यों की न्यूनतम संख्या जो होगी वो होगी n n minus one by two होती है, ठीक है। जहां एन, एन क्या होगा, एन होगा वर्ग आव्यूह की कोटि, वर्ग आव्यूह की कोटि, ये लो। अब सर ये सूत्र कहाँ से आया, अब देखो सुनो, हमारे पास ये एक त्रिभुजाकार आव्यूह है, ये भी एक त्रिभुजाकार आव्यूह है बेटा। इस वाले त्रिभुजाकार आव्यूह में चेक करेंगे हम ना। अच्छा, इसका ऑर्डर कितना है, एन बराबर तीन, तो हम जब सूत्र में रखेंगे तीन, तीन में से एक गए तो दो बटे दो, दो से दो कट गया तो कितना आ गए तीन, यानी न्यूनतम शून्य की संख्या तीन है। तो देख लो न्यूनतम तीन है, एक दो तीन, हो यस सर। ऐसे इसमें देख लो कितने हो गए, एक दो तीन, यस सर, समझ में आ गया। तो न्यूनतम ये है। अब सर आप अब क्या बोलते बोलेंगे सर ये भी तो जीरो हो गया, चार हो गए इसमें। अरे तो मैंने क्या बोला चार नहीं हो सकते, मैंने अधिकतम की तो बात की नहीं, मैंने न्यूनतम की बात की है कि न्यूनतम कितने होने चाहिए। हम्म हम्म, वाह सर, ओके सर, मज़े आ गए सर। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, तो इस प्रकार हमें ये सब चीज़ें करनी पड़ती है। अब एक हम लास्ट जो थ्योरी का टॉपिक पढ़ेंगे वो है समान आव्यूह।
समान आव्यूह। ठीक है सर, समान आव्यूह। तो दो या दो से अधिक आव्यूह समान कब होंगी? दो या दो से अधिक आव्यूह समान कब होंगी? तो पहला केस <coughs> जब आव्यूह का ऑर्डर समान हो, आव्यूह का क्रम समान हो, या आव्यूह की कोटि समान हो, आव्यूह की कोटि क्या हो, समान हो, आव्यूह की कोटि समान हो, ठीक है। और दूसरी चीज़ हम क्या बात करेंगे, दूसरी हम बात करेंगे बेटा कि संगत अवयव, संगत अवयव भी क्या हो, समान हो, संगत अवयव भी क्या हो, समान हो, ठीक है। तो दो आव्यूह समान कब कहलाएगी, जब उनकी कोटि समान हो और उनके संगत अवयव भी क्या हो, समान हो, तब हम बोलेंगे कि ये कैसी आव्यूह है, ये है समान आव्यूह। यस सर, बात तो समझ में आ गई है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है बेटा, अब आगे बढ़ने के लिए मैंने आपको एक विकर्ण आव्यूह पढ़ाया था और उस विकर्ण आव्यूह पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ। ये लो, विकर्ण आव्यूह को लेके मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है कि विकर्ण आव्यूह में आपको ये तो पता होना चाहिए कि विकर्ण आव्यूह जो होती है वो वर्ग आव्यूह होनी चाहिए ना। विकर्ण आव्यूह में, विकर्ण आव्यूह में शून्यों की, शून्यों की संख्या, शून्यों की संख्या कितनी होती है, शून्यों की संख्या कितनी होती है, ठीक है। और आगे बात समझ में, और ये कौन सी न्यूनतम, ये लो, तो विकर्ण आव्यूह में शून्यों की न्यूनतम संख्या कितनी होती है, तो ये हमें बात करनी है, ठीक है। तो अभी हमें पता है इसका आंसर हम देंगे तो बेटा विकर्ण आव्यूह के लिए वर्ग आव्यूह होना चाहिए, जैसे हमारे पास थ्री बाई थ्री है, तो ये, ये और ये तीन हो गए ना। वन विकर्ण मतलब मुख्य विकर्ण का पहला अवयव, मुख्य विकर्ण का दूसरा और मुख्य विकर्ण का तीसरा, ये इनको छोड़ के बाकी सब क्या होने चाहिए, बाकी सब जीरो होने चाहिए। न्यूनतम तो यही है ना, बाकी सब जीरो होने चाहिए। तो एक दो तीन चार पाँच छः, यस सर। तो तीन बाई तीन वाले ऑर्डर में हम बोलेंगे कि छः होती है न्यूनतम जीरो संख्या। हाँ हाँ बिल्कुल सर। अच्छा ये छः को क्या मैं ऐसे ले सकता हूँ क्या, कैसे, देखो अच्छा कितने बाई कितने का है, तीन बाई तीन का, तो ऑर्डर जो है वो तीन का स्क्वायर करके और मुख्य विकर्ण पे कितने अवयव है, एक दो तीन, तो तीन को घटा दूँ तो तीन का स्क्वायर नौ माइनस तीन, तो अभी भी कितना आया छः।
बस यदि ये समझ में आ गया तो इसका आंसर भी समझ में आ गया। तो विकर्ण आव्यूह और कितने भाई एन, एन कोटि की है ना, एन कोटि की विकर्ण आव्यूह में शून्यों की न्यूनतम संख्या कितनी है, तो क्या लिखोगे आप, एन स्क्वायर माइनस एन। हाँ जी गुरु जी, ये तो बात समझ में आ गई है। टन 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 टन, ओके ठीक है। चलिए अब हम कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है। ये हमारी तीन पॉइंट एक खत्म हो गई बेटा, ओके सर। अब कुछ क्वेश्चन हम करेंगे थोड़े अतिरिक्त वाले, अच्छे लेवल वाले क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। और फिर हम देखेंगे कि क्या आप इन क्वेश्चनों का आंसर दे पाते हो क्या कि नहीं दे पाते हो। तो क्वेश्चन नंबर हम फर्स्ट लेंगे, तीन पॉइंट एक तो बेटा आप कर लेंगे, है ना, बहुत सिंपल सी है, कोई दिक्कत ही नहीं है उसमें तो। चलिए अब हम लेते हैं पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न जो है बेटा, हम ये बोलते हैं कि एक मैट्रिक्स है, सबसे पहले तो एक मैट्रिक्स है, ठीक है। क्या है अभी मैं आपसे ऑप्शन भी देता हूँ, एक मैट्रिक्स है, ठीक है। ऑप्शन ए वास्तविक संख्या, एक वास्तविक संख्या। अरे गुरुजी ये तो आप ऐसे क्वेश्चन पूछे जैसे कोई सेकंड ग्रेड का एग्जाम हो। हाँ, ऑप्शन वाले बी सारणिकों के समान ही, सारणिकों के समान ही। सी, सी हम एक सम्मिश्र संख्या, एक सम्मिश्र संख्या। और डी की जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे इनमें से कोई नहीं, डी इनमें से, इनमें से कोई नहीं। चलिए बेटा, तो देखिए बेटा मैट्रिक्स यहाँ पे दे रखा है संख्या, ठीक है। मैट्रिक्स में वास्तविक संख्याओं का अरेंजमेंट होता है, मैट्रिक्स सम्मिश्र संख्या नहीं है, मैट्रिक्स सम्मिश्र संख्याओं का अरेंजमेंट है। मैट्रिक्स सारणिकों के समान भी नहीं होती है। मैट्रिक्स क्योंकि सारणिक का तो एक मान होता है, बट मैट्रिक्स का कोई मान नहीं होता है। तो इसका आंसर क्या आएगा बेटा, इनमें से कोई नहीं। फिर से सुन लो, मैट्रिक्स जो है वो वास्तविक संख्याओं का अरेंजमेंट है होता है, सम्मिश्र संख्याओं का भी अरेंजमेंट होता है, आयताकार व्यू में होता है ना, ठीक है। मैट्रिक्स खुद संख्या नहीं होती, मैट्रिक्स एक तरह की संख्याओं का क्या होता है, संग्रह होता है आयताकार व्यू में, ठीक है बेटा। हाँ जी गुरुजी बिल्कुल समझ में आ गई है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो हम कह रहे हैं कि आव्यूह ए और लिखा मैंने A I J M cross N स्तंभ मैट्रिक्स या स्तंभ आव्यूह कहलाएगा, स्तंभ आव्यूह कहलाता है यदि, अच्छा कब कहलाएगा यदि ये, तो ऑप्शन ए जब m का मान n से बड़ा हो, ऑप्शन बी जब m का मान n से छोटा हो, ऑप्शन सी जब m का मान एक हो, और ऑप्शन डी जब n का मान एक हो। तो बिल्कुल बेटा स्तंभ आव्यूह कब कहलाएगा, जब ये n जो है वो कितना हो, एक हो। तो ऑप्शन क्या जाएगा इसमें, डी हो जाएगा। बात तो समझ में आ गई है सर। अब हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। अब क्वेश्चन नंबर तीन दो क्या कहेगा आपसे कि एन क्रॉस एन कोटि, एन क्रॉस एन कोटि के अदिश आव्यूह, एन क्रॉस एन कोटि के अदिश आव्यूह, अदिश आव्यूह दे रहा हूँ मैं ना, अदिश आव्यूह में, अदिश आव्यूह में अधिकतम, अदिश आव्यूह में अधिकतम कितने विभिन्न, कितने विभिन्न, कितने विभिन्न अवयव हो सकते हैं, कितने विभिन्न अवयव हो सकते हैं। ओहो, ये तो मजे वाला क्वेश्चन है। ठीक है, अब मैं आपको ऑप्शन देता हूँ। Option A N square, option B N, option C N plus one और ऑप्शन डी टू। तो देखो बेटा, एन क्रॉस एन कोटि के अदिश आव्यूह, तो अदिश आव्यूह मैंने आपको बताया था, ठीक है, क्या बताया था मैंने अदिश आव्यूह में कि अदिश आव्यूह जो है वो एक वर्ग आव्यूह होनी चाहिए, बिल्कुल सही। और इसमें जो है, जैसे हमारे पास थ्री बाई थ्री का ले लेते हैं हम, तो मुख्य विकर्ण, ये मुख्य विकर्ण है, मुख्य विकर्ण के जो सभी अवयव है वो सभी अवयव क्या होने चाहिए, समान होने चाहिए। जैसे ये मान लो यहाँ पे लैम्बडा है, यहाँ लैम्बडा, तो यहाँ भी क्या होना चाहिए, लैम्बडा, और बाकी सब जगह कितना होना चाहिए, जीरो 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 जीरो। ठीक है, इसका मतलब अब यहाँ पे हम बात करें कि अब अदिश आव्यूह में अधिकतम कितने विभिन्न अवयव हो सकते हैं, अधिकतम कितने विभिन्न अवयव हो सकते हैं। तो देखो बेटा, ये जीरो एक अवयव हो गया, हम्म, हम्म, और लैम्बडा भी तो एक अवयव हो गया, तो अधिकतम विभिन्न अवयव, तो विभिन्न अवयव कितने हैं, दो ही तो है। हाँ सर, और तो है ही नहीं। ऐसे मान लो हम जैसे टू बाई टू की बना लेते हैं, तो टू बाई टू की कैसे बनेगी, लैम्बडा लैम्बडा, और यहाँ क्या आएगा, जीरो जीरो। अब इसमें बोलो अधिकतम कितने विभिन्न अवयव है, तो विभिन्न कितने हैं, जीरो और लैम्बडा, दो ही तो है इसमें विभिन्न। <laughs> यस सर, समझ में आ गए ना? अधिकतम और न्यूनतम कितने हो सकते हैं? एक। तो लैम्डा की जगह भी क्या हो सकता है? जीरो यानी शून्य आव्यूह। शून्य आव्यूह भी कैसी आव्यूह कहलाएगी? अदिश आव्यूह कहलाएगी। यस सर, बात समझ में आ गई है सर। ठीक है, एक क्वेश्चन और ले लेते हैं हम, क्वेश्चन नंबर फोर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है?
दोनों ये
यदि यदि ए का यदि ए का ऐसी यदि ए का ऐसी पंक्ति आव्यूह हो, यदि ए ऐसी पंक्ति आव्यूह हो कि कि ए बराबर ए टी, ए बराबर ए टी, तब अभी मैंने आपको ए टी नहीं समझाया है ना, तब ए में अवयवों की, तब ए में अवयवों की संख्या है, तब ए में अवयवों की संख्या है।
ये दोनों है। आना है दोनों।
तो कितनी अवयवों की संख्या होगी? तो ऑप्शन है option A one, option B two, option C four, option D N. अब देखो बेटा, हमारे पास एटी जो होती है क्या होती है एटी, तो मैं भी बता देता हूँ आपको, हालांकि मैं बाद में बता दूंगा, क्लास में बता दिया है मैंने आपको। परिवृत्त आव्यूह बोलते हैं इसे। एटी किसे बोलते हैं? परिवृत्त आव्यूह, यानी वह आव्यूह, वह वर्ग आव्यूह जिसकी पंक्तियों को स्तंभ में बदल दो और स्तंभों को पंक्ति में बदल दो, तो उससे निर्मित जो आव्यूह होगी वो परिवृत्त आव्यूह होगी। ठीक है बेटा, तो हमारे पास देखो कोई आव्यूह है ए और ये है one two zero minus one, ये है, तो बोलो ये कितने बाई कितने की है? दो बाई दो की। अब यदि मैं इसका ट्रांसपोज करूँ तो यानी पंक्तियों को मैंने स्तंभ में, पंक्ति क्या है वन टू, पहली पंक्ति कितनी है वन टू, तो वन टू को स्तंभ में बदल दिया। फिर दूसरी पंक्ति क्या है जीरो माइनस एक, इसे मैंने दूसरे स्तंभ में बदल दिया जीरो माइनस एक। ठीक है, ये भी कितने बाई कितने का है दो बाई दो का। अब यहाँ पे जो ए और जो ए टी है क्या ये बराबर है क्या? नहीं है सर। बराबर के लिए ऑर्डर भी समान होना चाहिए और इनके संगत अवयव भी क्या होना चाहिए समान। भाई यहाँ पे एक है तो यहाँ पे एक, चलो ये तो बराबर आ गया, यहाँ दो, पर यहाँ पे क्या है जीरो, तो बराबर है ही नहीं, तो ये ए बराबर ए टी नहीं है, A not equal to A T इस वाले एग्जाम्पल में। बट हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि एक पंक्ति आव्यूह, कैसी आव्यूह? पंक्ति। अच्छा पंक्ति आव्यूह जो होती है वो कैसी होती है? वन टू, सारे सारे अवयव कैसे समायोजित हो, एक पंक्ति में समायोजित हो ना, तो इसमें कितने आ, कितनी पंक्ति हो गई एक, और स्तंभ कितने हो गए मान लो एन स्तंभ हो गए। ठीक है, अच्छा अब आप देखो परिवृत्त आव्यूह के लिए मैंने आपको बोला है परिवृत्त आव्यूह के लिए कैसे आव्यूह होने चाहिए? वर्ग आव्यूह। कैसे आव्यूह होने चाहिए? वर्ग आव्यूह। ओहो, तो ये वर्ग आव्यूह कब होगा? जब एन का मान क्या हो एक, एन का मान कितना हो एक, इसका मतलब यहाँ पे मान लो कोई दो है और ये वन बाई वन, इसे बोलेंगे एकल आव्यूह। क्या बोलेंगे? एकल आव्यूह। ठीक है, और जब मैं इसका ट्रांसपोज करूंगा ए टी का तो अभी भी कितना आएगा? दो ही आएगा।
ओके सर, मजे आ गए। अब ए बराबर कितना हो जाएगा, ए टी हो जाएगा, हो जाएगा ना। इसका मतलब पंक्ति आव्यूह में ए बराबर ए टी ये तभी संभव होगा जब पंक्ति आव्यूह कैसी आव्यूह हो, एकल आव्यूह। एकल आव्यूह क्या होती है, जिसमें केवल एक ही अवयव हो, एकल आव्यूह, एक ही अवयव हो। तो आंसर कितना जाएगा, ए। ओके बच्चों, ठीक है। अब आपको तीन पॉइंट एक करनी है, फिर हम अपन नेक्स्ट वीडियो में तीन पॉइंट दो, तीन पॉइंट तीन की थ्योरी पढ़ेंगे और JEE के प्रश्न करेंगे। बाय बाय बच्चों।